हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र पॉलिटी का डिस्कशन है जिसमें आज का टॉपिक है राज्य विधानमंडल एवं मंत्रिपरिषद। सबसे पहले इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे, इसके बाद इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को एनालिसिस करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले विधानसभा यानी लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में डिस्कस करेंगे। संविधान के भाग सिक्स के अंतर्गत अध्याय तीन में अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से अनुच्छेद दो सौ बारह तक राज्यों के विधानमंडल के बारे में उल्लेख है। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के अनुसार राज्य विधानमंडल का गठन विधान परिषद, विधानसभा और राज्यपाल को मिलाकर होगा। प्रत्येक राज्य में विधायी कार्यों के संपादन के लिए विधानसभा का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 170 के अनुसार अगर बात करें तो प्रत्येक राज्य की विधानसभा उस राज्य में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा चुने गए अधिक से अधिक 500 और कम से कम 60 सदस्यों से मिलकर बनेगी। अपवाद स्वरूप अगर बात करें तो वर्तमान में राज्यों में सिक्किम, मिजोरम और गोवा की विधानसभाएं 60 से कम सदस्यों वाली हैं। कहां पर? तो सिक्किम में 32 सदस्य, गोवा और मिजोरम में 40-40। इसके अतिरिक्त अगर बात करें तो पुदुचेरी संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभा में 30 सदस्य निर्वाचित तथा 3 सदस्य, तो याद रखिएगा, इसके अतिरिक्त पुदुचेरी संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभा में 30 सदस्य निर्वाचित और 3 सदस्य केंद्र सरकार के द्वारा मनोनीत होते हैं। सबसे बड़ी विधानसभा उत्तर प्रदेश की है, 403 सदस्यों की संख्या है। राज्य विधानसभाओं के निर्वाचन का संचालन भारत का निर्वाचन आयोग करता है। कौन? तो भारत का निर्वाचन आयोग। अनुच्छेद 170 दो के अनुसार अगर बात करें तो प्रत्येक राज्य को विधानसभा निर्वाचन के लिए प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में ऐसी रीति से विभाजित किया जाएगा कि प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र की जनसंख्या का उसको आवंटित स्थानों की संख्या से अनुपात समस्त राज्य में यथासाध्य एक ही हो। 87वें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के तहत यह विभाजन 2001 की जनगणना पर आधारित है। विधानसभा अध्यक्ष के अधिकार और कार्य लोकसभा अध्यक्ष के समान ही हैं। विधानसभा अध्यक्ष यदि किसी प्रश्न पर पक्ष और विपक्ष में बराबर मत आए तभी अपने निर्णायक मत का प्रयोग करता है। सदन तथा राज्यपाल के बीच अध्यक्ष ही संपर्क स्थापित करता है। अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उसके कार्यों का संपादन उपाध्यक्ष करता है। 84वें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2001 के अनुसार अगर बात करें तो राज्य विधानसभाओं की सीटों की संख्या जो कि वर्तमान में वर्ष 1971 के जनगणना पर आधारित है, 2026 के पश्चात होने वाली पहली जनगणना के सुसंगत आंकड़े प्रकाशित होने तक यही रहेगी।
जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 की धारा 14 तीन के तहत जम्मू और कश्मीर में विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या 107 निर्धारित थी, जिसे परिसीमन के बाद बढ़ाकर 114 कर दिया गया है, जिसमें 24 सीटें पाकिस्तान के द्वारा अधिग्रहित अधिग्रहित क्षेत्र पीओके में होने के कारण रिक्त रखी जाएगी। इस प्रकार जम्मू और कश्मीर विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या 83 प्रावधानित थी, जिसे परिसीमन के बाद बढ़ाकर 90 यानी कुल सीटें 107 से बढ़ाकर 114 जो है कर दिया गया है। जैसा कि अगर बात करें, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जैसा कि प्रावधान जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 की धारा 60 में किया गया था, जम्मू और कश्मीर विधानसभा में 9 सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए तथा सात सीटें, सेवन सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित की गई है। दिल्ली, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर ऐसे संघ शासित प्रदेश हैं जहां विधानसभाओं की व्यवस्था है। तो प्रश्न पूछा जाता है कि इनमें से किन राज्यों में या संघ संघ राज्य क्षेत्रों में विधानसभाओं की व्यवस्था है, तो याद रखिएगा दिल्ली, पुदुचेरी और जम्मू कश्मीर में। अनुच्छेद 173 के तहत विधानसभा की सदस्यता के लिए योग्यताएं हैं, वह भारत का नागरिक हो, उसकी आयु कम से कम 25 वर्ष हो। अनुच्छेद 332 के तहत अगर बात करें तो विधानसभाओं में जनसंख्या के आधार पर अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों के आरक्षण का प्रावधान है। इसके बाद लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में डिस्कस करेंगे, विधान परिषद के बारे में। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत अगर बात करें तो संसद विधि के द्वारा किसी राज्य में विधान परिषद के सृजन या उत्सादन के लिए उपबंध कर सकती है। यदि उस राज्य की विधानसभा तत्संबंधी संकल्प अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत तथा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित करे, ठीक है। अनुच्छेद 171 के तहत विधान परिषदों के गठन का प्रावधान किया गया है। वर्तमान में छह राज्यों छह राज्यों कौन कौन से, तो आंध्र प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश में विधान परिषदों का अस्तित्व है। विधान परिषद एक अस्थायी सदन है। इसके सदस्यों का कार्यकाल सिक्स ईयर तक रहता है, यानी छह वर्षों तक रहता है, और प्रत्येक द्वितीय वर्ष की समाप्ति पर इसके यथासंभव निकटतम एक तिहाई जो सदस्य होते हैं निवृत्त हो जाते हैं। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर वन के अनुसार विधान परिषद वाले राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, परंतु किसी राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या किसी भी दशा में 40 से कम नहीं होगी। उत्तर प्रदेश की विधान परिषदों में सर्वाधिक यानी 100 सदस्य हैं। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर चार के अनुसार विधान परिषद के निर्वाचित सदस्यों का चुनाव जो है, याद रखिएगा, अप्रत्यक्ष रूप से अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के द्वारा होता है। अनुच्छेद एक सौ के खंड दो में प्रावधानित है कि जब तक संसद विधि के द्वारा या अन्य उपबंध न करे तब तक किसी राज्य की विधान परिषद की संरचना अनुच्छेद 171 के खंड तीन में उप, उपबंधित रीति से होगी। अनुच्छेद 171 तीन में विधान परिषद के यथाशक्य निकटतम पांच बटा छह सदस्यों का निर्वाचन होने तथा शेष शेष सदस्यों को राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाने का प्रावधान है। राज्यों में विधान परिषदों की संरचना अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर दो के तहत संसद के द्वारा बनाई गई विधि यानी लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 की धारा 10 और अनुसूची तीन के प्रावधानों के अनुरूप है। विधान परिषद अपने सभापति या उपसभापति को साधारण बहुमत से संकल्प पारित कर उनके पद से जो है हटा सकती है। अनुच्छेद 173 के तहत अगर बात करें तो विधानमंडल की सदस्यता के लिए अर्हताएं निहित है, जबकि अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे में विधानमंडल की सदस्यता के लिए निर्हताओं का उल्लेख है। विधान परिषद का सदस्य, देखिए, विधान परिषद का सदस्य निर्वाचित होने के लिए 30 वर्ष तथा विधानसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए 25 वर्ष की आयु आवश्यक है। अनुच्छेद एक सौ बानवे के अनुसार विधानमंडल के किसी सदन का, याद रखिएगा, विधानमंडल के किसी सदन का कोई सदस्य किसी निर्भरता से ग्रस्त है या नहीं, इस प्रश्न का विनिश्चय राज्यपाल निर्वाचन आयोग के परामर्श से करता है। अनुच्छेद एक सौ नब्बे चार के तहत अगर बात करें तो राज्य विधानमंडल का कोई सदस्य सदन की बैठकों से बिना, यानी राज्य विधानमंडल का कोई मेंबर, कोई सदस्य सदन की बैठक या बैठकों से बिना अनुमति के लगातार 60 दिनों तक अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता समाप्त की जा सकती है। इसके बाद है राज्य मंत्री परिषद। देखिए, संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार अगर बात करें तो राज्यपाल को उसके विवेकाधीन कार्यों के अतिरिक्त अन्य कार्यों के संदर्भ में सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। अनुच्छेद एक वन के तहत मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल मुख्यमंत्री की सलाह पर करता है। मंत्री राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा अंतः स्थापित अनुच्छेद एक के खंड वन क के अनुसार किसी राज्य की मंत्री परिषद में मंत्रियों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। अनुच्छेद एक दो के तहत मंत्री परिषद राज्य की विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। अनुच्छेद एक चार के अनुसार कोई मंत्री जो निरंतर छह माह के किसी अवधि तक राज्य विधानमंडल का सदस्य नहीं है, उस अवधि की समाप्ति पर मंत्री नहीं रहेगा। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में राज्यपाल को जानकारी देने आदि के संबंध में मुख्यमंत्री के कर्तव्यों का उल्लेख है। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में सम्मिलित है। भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में सम्मिलित है।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा इसमें जो तीन और जो चार है वो सम्मिलित है, दोनों ही सम्मिलित है, तीन और चार विधानसभा और राज्यपाल, राज्यपाल विधानसभा और विधान परिषद जहां इसका अस्तित्व है, तीन और चार जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के अनुसार राज्यों की विधायिका में शामिल है राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद जहां इसका अस्तित्व है। इस प्रकार जिन राज्यों में विधान परिषद नहीं है उनके संदर्भ में तीसरा सही है, जबकि जिन राज्यों में विधान परिषद उनके विधान परिषद है उनके संदर्भ में चौथा जो स्टेटमेंट है वो सही है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या दो पूछा गया है कि भारत में राज्य विधान पालिकाओं का उच्च सदन कौन सा है? भारत में राज्य विधान पालिकाओं का उच्च सदन कौन सा है? तो याद रखिएगा विधान पालिका परिषद, विधान पालिका परिषद। संविधान का अनुच्छेद एक सौ अड़सठ दो के अनुसार जहां किसी राज्य के विधानमंडल के दो सदन हैं वहां एक का नाम विधान परिषद और दूसरे का नाम विधानसभा होता है। इनमें विधान परिषद उच्च सदन तथा विधानसभा निचला सदन होता है। थर्ड नंबर है राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया है? राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया है? सही जवाब है अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर, बी ऑप्शन। राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर वन के अनुसार राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, परंतु किसी राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की संख्या किसी भी दशा में चालीस से कम नहीं होगी। वर्तमान में केवल छह राज्यों कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में ही विधान परिषद है। अनुच्छेद 170 में विधानसभाओं की संरचना, अनुच्छेद 172 में राज्यों के विधानमंडलों की अवधि और अनुच्छेद 173 में राज्य के विधानमंडल की सदस्यता के लिए अर्हता वर्णित है। फोर नंबर है, राज्य में दूसरे सदन की स्थापना या उसे रद्द करने से संबंधित कौन सी सही विधि है? राज्य में दूसरे सदन की स्थापना या उसे रद्द करने से संबंधित कौन सी सही विधि है? तो सही जवाब हो जाएगा संबंधित राज्य की विधानसभा के द्वारा पूर्ण बहुमत से पारित प्रस्ताव और संसद से पारित विधि के द्वारा, यानी सी ऑप्शन। संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर वन के अनुसार राज्य में दूसरे सदन या विधान परिषद की स्थापना या विघटन संसद विधि के द्वारा तब तक कर सकती है जब संबंधित राज्य की विधानसभा इस आशय का संकल्प सदन की कुल सदस्य संख्या के बहुमत तथा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो बटा तीन बहुमत से पारित कर दे। तत्संबंधी विधि को संसद साधारण विधेयक की भांति सामान्य बहुमत से पारित कर सकती है तथा अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर तीन के तहत ऐसी विधि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के प्रयोजनों के लिए इस संविधान का संशोधन जो है नहीं समझी जाएगी।
फाइव नंबर है, निम्नलिखित में से किस विधायी सदन को समाप्त किया जा सकता है? किस विधायी सदन को समाप्त किया जा सकता है? तो विधान परिषद, डी ऑप्शन। सिक्स नंबर है, भारत के किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन या उसकी समाप्ति की जा सकती है। भारत के किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन या उसकी समाप्ति की जा सकती है। इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए, सही जवाब है राज्य विधानसभा के तत्संबंधी संकल्प पारित करने पर संसद के द्वारा, यानी सी ऑप्शन। सेवन नंबर है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधानसभा को विधान परिषद का सृजन करने का प्रस्ताव पास करने की इजाजत मिलती है? भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधानसभा को विधान परिषद का सृजन करने का प्रस्ताव पास करने की इजाजत मिलती है? सही जवाब है एक सौ उनहत्तर, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। एट नंबर है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की गई है? भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या समाप्ति की व्यवस्था की गई है? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत, बी ऑप्शन। नाइन नंबर, राज्यों में विधान परिषद के सृजन के लिए संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित प्रक्रिया को अपनाया जाता है? राज्यों में विधान परिषद के सृजन के लिए संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित प्रक्रिया को अपनाया जाता है? सही जवाब है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, डी ऑप्शन। इसके बाद प्रश्न संख्या दस है, राज्य विधान परिषद के राज्य विधान परिषद के उत्सादन के लिए राज्य विधानसभा के द्वारा संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अंतर्गत स्वीकृत संकल्प के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राज्य विधान परिषद के उत्सादन के लिए राज्य विधानसभा के द्वारा संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अंतर्गत स्वीकृत संकल्प के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, बताइए, इसका सही जवाब हो जाएगा केंद्र सरकार का या केंद्र सरकार पर कोई बाध्यता अधिरोपित नहीं करता है कि वह संसद में विधि निर्माण के लिए कार्यवाही करे। बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। राज्य विधान परिषद के, देखिए, राज्य विधान परिषद के उत्सादन या समापन के लिए राज्य विधानसभा के द्वारा संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अंतर्गत स्वीकृत संकल्प केंद्र सरकार पर कोई बाध्यता आ, आ, मतलब कि अधिरोपित नहीं करता है, वह संसद में तत्संबंधी विधि निर्माण के लिए कार्यवाही करे। ग्यारह नंबर है, भारत के एक राज्य में विधान परिषद के गठन के संदर्भ में निम्न में से कौन से कथन सही है? भारत के एक राज्य में विधान परिषद के गठन के संदर्भ में निम्न में से कौन से कथन सही है?
इसका सही जवाब हो जाएगा एक विधान परिषद में उस राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई से अधिक सदस्य नहीं हो सकते हैं। दूसरा, एक राज्य की विधान परिषद में कम से कम 40 सदस्य अवश्य होनी चाहिए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, दोनों, पहला और दूसरा दोनों सही है। संविधान के अनुच्छेद 171 के खंड वन के अनुसार किसी राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की आ, कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, परंतु किसी राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या किसी भी दशा में 40 से कम नहीं होगी। बारह नंबर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें दो कथन है, दोनों में से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। पहला कथन है कि भारत में किसी राज्य की विधान परिषद आकार में उस राज्य की विधान परिषद के आधे से अधिक बड़ी हो सकती है, ऐसा नहीं है। किसी राज्य का राज्यपाल उस राज्य की विधान परिषद के सभापति को नाम निर्देशित करता है, यह भी सही नहीं है, न तो पहला न तो दूसरा स्टेटमेंट सही है, यानी डी ऑप्शन। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर वन के अनुसार विधान परिषद की सदस्य संख्या उस राज्य की विधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, लेकिन किसी भी दशा में 40 से कम नहीं होगी। अनुच्छेद एक सौ बिरासी के अनुसार विधान परिषद के सभापति और उप सभापति का जो निर्वाचन होता है विधान परिषद के द्वारा किया जाता है। तेरह नंबर है, उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में राज्यपाल के द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में राज्यपाल के द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? तो याद रखिएगा कुल सदस्यों का एक बटा दस भाग। संविधान के अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर तीन के तहत विधान परिषद में कुल सदस्य संख्या जो है निकटतम पांच बटा छह सदस्यों का निर्वाचन होने और शेष सदस्यों को राज्यपाल के द्वारा साहित्य, विज्ञान, कला, सहकारी आंदोलन और सामाजिक सेवा के क्षेत्र में व्यवहारिक अनुभव रखने वाले व्यक्तियों में से मनोनीत किए जाने का प्रावधान किया गया है। राज्यों में विधान परिषदों की वर्तमान संरचना अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर दो के तहत संसद के द्वारा बनाई गई विधि या लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 की धारा 10 और अनुसूची 3 के प्रावधानों के अनुरूप है। इसी के तहत अविभाजित उत्तर प्रदेश की विधान परिषद के कुल 108 सदस्यों में से 12 सदस्य राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाते थे। विभाजन के बाद उत्तर प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2000 के द्वारा लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 की अनुसूची 3 में हुए संशोधन के तहत वर्तमान में उत्तर प्रदेश की विधान परिषद के कुल 100 सदस्यों में से 10 सदस्यों को राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र सदस्य संख्या 38, उत्तर प्रदेश विधान परिषद के गठन का वर्तमान जो स्वरूप है आप देख सकते हैं। जो विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से जो सदस्य संख्या है 38, स्थानीय निकाय निर्वाचन क्षेत्र 36, शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र 8, स्नातक निर्वाचन क्षेत्र से 8, मनोनीत 10, कुल मिलाकर 100।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न संख्या चौदह, विधान परिषद में मनोनीत सदस्यों की संख्या कितनी होती है? विधान परिषद में मनोनीत सदस्यों की संख्या उपरोक्त में से कोई नहीं, डी ऑप्शन कितना होता है? संविधान के अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर तीन में विधान परिषद के निकटतम पांच बटा छह सदस्यों का निर्वाचन होने, जिसमें से एक बटा तीन प्लस एक बटा बारह, एक बटा बारह, एक बटा तीन, कुल मिलाकर पांच बटा छह सदस्यों का निर्वाचन और शेष सदस्यों को राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाने का प्रावधान है। विधान परिषद की वर्तमान संरचना अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर दो के तहत संसद के द्वारा बनाई गई विधि यानी लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 की धारा 10 और अनुसूची तीन के प्रावधानों के अनुरूप है। आंध्र प्रदेश की विधान परिषद के कुल अंठावन सदस्यों में से आठ सदस्य, बिहार की विधान परिषद के कुल पचहत्तर सदस्यों में से बारह सदस्य, जो है महाराष्ट्र की विधान परिषद के कुल अठहत्तर सदस्यों में से बारह सदस्य, कर्नाटक की विधान परिषद के कुल पचहत्तर सदस्यों में से ग्यारह सदस्य, तेलंगाना की विधान परिषद के कुल चालीस सदस्यों में से छह सदस्य तथा याद रखिएगा उत्तर प्रदेश की विधान परिषद के कुल सौ सदस्यों में से दस सदस्य राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। पंद्रह नंबर है, राज्य विधान परिषद के विषय में सही क्या है? राज्य विधान परिषद के विषय में सही क्या है? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा राज्य विधान परिषद के संदर्भ में जो सही है पहला, तीसरा, चौथा और पहला, तीसरा, पांचवा और इसमें जो छठा है। पहला, इसका कार्यकाल सिक्स वर्ष का होता है, यह भंग नहीं किया जा सकता। एक बटा छह सदस्य विधानसभा के द्वारा निर्वाचित होते हैं, ठीक है। और इसके बाद उस राज उपराजपाल उपराज्यपाल जो होते हैं सदन का सभापति होते हैं। तो ये सारा स्टेटमेंट मतलब कि चार इसमें से सही है, पहला, तीसरा, पांचवा और सातवां, याद रखिएगा। देखिए राज्यसभा की तरह विधान परिषद भी एक अस्थायी सदन है, इसे भंग नहीं किया जा सकता है। विधान परिषद के लगभग एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते रहते हैं। विधान परिषद के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है छह वर्ष का होता है। विधान परिषद में अधिकतम सदस्य संख्या विधानसभा के एक तिहाई और न्यूनतम चालीस हो सकती है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत किसी राज्य विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के बहुमत और उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों की संख्या के कम से कम दो तिहाई बहुमत के द्वारा पारित प्रस्ताव पर जो संसद विधि के द्वारा संबंधित राज्य में विधान परिषद के सृजन या समाप्ति का उपबंध कर सकती है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर तीन के प्रावधानों के तहत विधान परिषद की संरचना इस प्रकार निर्धारित की गई है। पहला, देखिए, निकटतम एक तिहाई सदस्य स्थानीय निकायों के द्वारा चुने जाएंगे। दूसरा, निकटतम एक बट्टा बारह सदस्य न्यूनतम तीन वर्ष से स्नातकों के द्वारा निर्वाचित किए जाएंगे। तीसरा, निकटतम एक बट्टा बारह सदस्यों को न्यूनतम तीन वर्ष से अध्यापन कर रहे लोग चुनेंगे, जो कि माध्यमिक स्तर से निम्न स्तर के नहीं होनी चाहिए। और इसके बाद एक बटा तीन सदस्य विधानसभा के सदस्यों के द्वारा चुने जाएंगे। शेष सदस्यों का नामांकन राज्यपाल के द्वारा किया जाएगा, जो कला, साहित्य, विज्ञान, सहकारी आंदोलन और समाज सेवा से जुड़े हों। इसके बाद सोलह नंबर है, राज्य विधान परिषद के सदस्य निम्नलिखित में से किस श्रेणी से नहीं चुने जाते हैं? राज्य विधान परिषद के सदस्य निम्नलिखित में से किस श्रेणी से नहीं चुने जाते हैं? तो देखिए, उद्योगपति, उद्योगपति लोग चुने नहीं जाते हैं। सत्रह नंबर है, निम्नलिखित में से किसे भंग नहीं किया जा सकता पर समाप्त किया जा सकता है? भंग नहीं किया जा सकता लेकिन समाप्त किया जा सकता है विधान परिषद, याद रखिएगा विधान परिषद को, ठीक है, समाप्त किया जा सकता है लेकिन भंग नहीं किया जा सकता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के अनुसार संसद विधि के द्वारा किसी राज्य में विधान परिषद के उत्सादन या सृजन के लिए जो है उपबंध कर सकती है। यदि उस राज्य की विधानसभा ने इस आशय का संकल्प विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के बहुमत के द्वारा तथा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों की संख्या की कम से कम दो तिहाई, सॉरी, कम से कम दो तिहाई बहुमत के द्वारा पारित कर दिया है। विधान परिषद एक अस्थायी सदन है, इसे भंग नहीं किया जा सकता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल छह वर्षों का होता है और प्रत्येक दो वर्ष पर ये जो सदस्य होते हैं इनके एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो विधान परिषद को भंग नहीं किया जा सकता है, समाप्त या उत्सादन किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त लोकसभा और विधानसभा दोनों अस्थायी सदन हैं, ये भंग किए जा सकते हैं। वही राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, इसे, इसे भी विधान परिषद के भांति जो है भंग नहीं किया जा सकता, लेकिन इसको समाप्त किए जाने का प्रावधान नहीं है। तो याद रखिए किसके बारे में ये था, ये लाइन लास्ट वाला, तो राज्यसभा के बारे में। तो मतलब कि आ, इसको समाप्त, राज्यसभा को समाप्त नहीं किया जाता है, मतलब नहीं किए जाने का प्रावधान है, नहीं किया जा सकता है। लेकिन विधान परिषद को जो है आ, मतलब कि विधानसभा आ, आ, मतलब ये जो लोकसभा और विधानसभा ये दोनों अस्थायी सदन है, लेकिन जो आपका विधान परिषद है और राज्यसभा जो है ये आ, मतलब कि अस्थायी सदन है। विधान परिषद को भंग किया जा सकता है, गठन किया जा सकता है, राज्यसभा को भंग नहीं किया, मतलब कि इसको समाप्त नहीं किया जा सकता कि ऐसा कोई प्रावधान संविधान में नहीं है। अठारह, राज्य विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो आपको मालूम है राज्य विधान, राज्य विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो सिक्स वर्ष।
उन्नीस नंबर है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अब तक विधान परिषद नहीं है? यद्यपि संविधान अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में उसके लिए उपबंध है। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अब तक विधान परिषद नहीं है? याद रखिएगा, यद्यपि संविधान अधिनियम सप्तम सप्तम या सातवीं संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में उसके लिए जो है उपबंध है। तो याद रखिएगा, मध्य प्रदेश डी ऑप्शन। सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा मध्य प्रदेश के लिए भी विधान परिषद की व्यवस्था की गई थी। इसके लिए कोई तारीख नियत न किए जाने के कारण इसे अस्तित्व में नहीं लाया जा सका है। प्रश्न संख्या 20, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधायिका का दूसरा सदन नहीं है? किस राज्य में विधायिका का दूसरा सदन नहीं है? तो तमिलनाडु में, याद रखिएगा, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। संविधान का अनुच्छेद एक सौ अड़सठ वन क के अंतर्गत अगर बात करें तो वर्तमान में देश के छह राज्यों आंध्र प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश में जो है द्विसदनात्मक विधायिका यानी विधानसभा और विधान परिषद अस्तित्व में है। तमिलनाडु विधान परिषद अधिनियम 2010 के तहत संसद के द्वारा तमिलनाडु में भी विधान परिषद की व्यवस्था की गई है, परंतु इसके प्रभावी होने की तिथि को अधिसूचित नहीं किया गया है। इक्कीस नंबर है, निम्न में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? तो राजस्थान में, याद रखिएगा। बाईस नंबर है, निम्न में से किस राज्य में द्विसदनात्मक विधायिका नहीं है? किस राज्य में द्विसदनात्मक विधायिका नहीं है? तो मालूम, आपको मालूम होगा सही जवाब क्या होगा, रट जाइएगा। किन किन राज्यों में विधान मतलब कि विधान परिषद है, किन किन राज्यों में है, इतना याद रखिएगा। तो यहाँ पे द्विसदनात्मक विधायिका नहीं है, वो है आपका एमपी, बी ऑप्शन। तेईस नंबर है, निम्नलिखित राज्यों में कहाँ विधान परिषद है? कहाँ विधान परिषद है? किन किन राज्यों में विधान परिषदें हैं? तो याद रखिएगा, अगर देखा जाए तो केवल बिहार सही जवाब हो जाएगा, डी ऑप्शन। चौबीस नंबर है, उन्नीस सौ छप्पन में कितने पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनीय विधायिका थी? उन्नीस सौ छप्पन में कितने पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनीय विधायिकाएं थीं? तो याद रखिएगा, सही जवाब हो जाएगा। जो ऑप्शन दिया गया वो सही ऑप्शन तो नहीं है। उन्नीस सौ छप्पन में पुनर्गठन के बाद बने कुल चौदह राज्यों में से सात में द्विसदनीय विधायिका थी। इन सात राज्यों का नाम याद रखिएगा, कहाँ कहाँ पर द्विसदनीय विधायिकाएं थीं? तो उत्तर प्रदेश में, बिहार में, महाराष्ट्र यानी बॉम्बे, मद्रास यानी तमिलनाडु, मैसूर यानी कर्नाटक, पंजाब और पश्चिम बंगाल। इनमें से पश्चिम बंगाल उन्नीस सौ उनहत्तर में, पंजाब 1970 में और तमिलनाडु उन्नीस सौ छियासी में जो है विधान परिषद का उस मतलब कि उत्सादन कर दिया गया था, मतलब कि इसको समाप्त कर दिया गया था।
देखिए, जम्मू और कश्मीर में विधान परिषद की स्थापना जम्मू और कश्मीर के उन्नीस में अपनाए गए संविधान के तहत की गई थी। आंध्र प्रदेश में पहली बार विधान परिषद उन्नीस में स्थापित हुई। उन्नीस सौ पचासी में इसे उत्साहित मतलब कि उत्साहित यानी समापन करने के बाद जो है यहाँ दो हज़ार सात में पुनः विधान परिषद का गठन किया गया। राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन तथा संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत मध्य प्रदेश में भी विधान परिषद की स्थापना का प्रावधान किया गया था। इसे तारीख नियत न किए जाने के कारण जो है इसे अस्तित्व में नहीं लाया जा सका, तो याद रखिएगा। 25 नंबर है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 के अनुसार किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम और अधिकतम संख्या हो सकती है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 के अनुसार किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या कुल न्यूनतम और अधिकतम संख्या हो सकती है कितनी? तो 60 जो है 60 और 500, मतलब कि न्यूनतम 60 अधिकतम 500। संविधान के अनुच्छेद 170 के अनुसार प्रत्येक राज्य की विधानसभा उस राज्य में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा चुने हुए 500 से अनधिक और 60 से अन्यून सदस्यों से मिलकर बनेगी। अपवाद स्वरूप वर्तमान में सिक्किम विधानसभा में 32, गोवा विधानसभा में 40, मिजोरम मिजोरम विधानसभा में 40, पुदुचेरी संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभा में कुल 33 सदस्य ही हैं। छब्बीस नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अनुच्छेद 170 के उस प्रावधान का अपवाद है जिसमें कहा गया है कि एक राज्य के विधानसभा के गठन में 60 से कम सदस्य नहीं होंगे। निम्नलिखित में से कौन से राज्य अनुच्छेद 170 के उस प्रावधान का अपवाद है जिसमें कहा गया है कि एक राज्य के विधानसभा के गठन में 60 से कम सदस्य नहीं होंगे? तो याद रखिएगा सही जवाब है सिक्किम, ऑप्शन ए। 27 निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि भारत के संविधान में उपबंध है कि प्रत्येक राज्य की विधानसभा 450 अनधिक सदस्यों से मिलकर बनेगी जो राज्य में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा चुने जाएंगे। दूसरा, कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति किसी राज्य की विधानसभा के किसी स्थान को जो है भरने के लिए चुने जाने के लिए अर्हित नहीं होगा यदि उसकी आयु 25 वर्ष से कम हो। इन दोनों में से जो कथन सही है, दूसरा केवल बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा, बी ऑप्शन यानी दूसरा स्टेटमेंट सही है। संविधान के अनुच्छेद 170 वन के प्रावधान के अनुसार प्रत्येक राज्य की विधानसभा उस राज्य में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र से प्रत्यक्ष, याद रखिए प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा चुने गए 500 से अनधिक और 60 से कम नहीं सदस्यों से मिलकर बनेगी, इसलिए पहला कथन गलत है। अनुच्छेद 173 ख के तहत राज्य विधानसभा के किसी स्थान को भरने के लिए चुने जाने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। 28 भारत के किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? अधिकतम सदस्य पूछा गया है तो याद रखिएगा अधिकतम सदस्यों की संख्या 500 हो सकती है। 29 भारतीय संविधान के निम्नांकित अनुच्छेदों में से कौन राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान प्रस्तुत करता है?
भारतीय संविधान के निम्नांकित अनुच्छेदों में से कौन राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान प्रस्तुत करता है? तो सही जवाब हो जाएगा अनुच्छेद 170, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 30 विधानसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु क्या विहित की गई है? विधानसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु क्या विहित की गई है? तो 25 वर्ष, योग्यता जो है 25 वर्ष। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 31 राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया है? राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा किया गया है? तो प्रश्न काल में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 333 के अनुसार यदि किसी राज्य के राज्यपाल की यह राय है कि उस राज्य की विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व आवश्यक है और उसमें उसका प्रतिनिधित्व पर्याप्त नहीं है, तो वह उस विधानसभा में उस समुदाय का एक सदस्य नाम निर्देशित कर सकता था। यह प्रावधान मूल संविधान में अनुच्छेद 334 के तहत केवल 10 वर्षों की अवधि के लिए था, जिसे क्रमिक रूप से संविधान संशोधन के द्वारा आगे बढ़ाया जाता रहा। पंचानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2009 के द्वारा यह अवधि संविधान के प्रारंभ से 70 वर्ष तक निर्धारित की गई। 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा इसकी अवधि को आगे न बढ़ाते हुए इसे निष्प्रभावी कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। 32 किस राज्य विधानसभा की सर्वाधिक सदस्य संख्या है? तो आपको मालूम है किस राज्य विधानसभा की सर्वाधिक सदस्य संख्या है, तो उत्तर प्रदेश की डी ऑप्शन। 33 है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसकी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या अधिक है? निम्नलिखित राज्य भारतीय राज्यों में से किसकी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या अधिक है? तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश, बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 34 निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? कौन एक सुमेलित नहीं है? तो देखिए यहाँ पे मणिपुर में बासठ दिया गया है सदस्यों की संख्या, जो कि सही सुमेलित नहीं है, साठ है, ठीक है। और 35 नंबर है जम्मू और कश्मीर राज्य के विधान, जम्मू और कश्मीर राज्य के विभाजन के बाद बने किससे किस केंद्र शासित प्रदेश की अपनी कोई विधायिका नहीं है? जम्मू और कश्मीर राज्य के विभाजन के बाद बने किस केंद्र शासित प्रदेश की अपनी कोई विधायिका नहीं है? तो लद्दाख, याद रखिएगा सी ऑप्शन। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 के माध्यम से जम्मू और कश्मीर राज्य को दो अलग अलग केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू और कश्मीर तथा लद्दाख में विभाजित किया गया, जिसमें से लद्दाख के पास अपनी कोई विधायिका नहीं है, जबकि जम्मू और कश्मीर के लिए विधायिका का प्रावधान किया गया है। थर्टी सिक्स है, राज्य विधानसभा के निर्वाचन का संचालन करता है। राज्य विधानसभा के निर्वाचन का संचालन करता है कौन? तो याद रखिएगा सही जवाब है भारत का निर्वाचन आयोग, यानी सी ऑप्शन। अनुच्छेद 324 के तहत राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचन को संचालित करने की शक्ति भी भारत के निर्वाचन आयोग को ही सौंपी गई है। 37 है, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के विधानमंडल के किसी सदस्य के निर्भरता से संबंधित किसी प्रश्न का विनिश्चय करने के लिए अंतिम सत्ता है?
कौन एक राज्य के विधानमंडल के किसी सदस्य के निर्भरता से संबंधित किसी प्रश्न का विनिश्चय करने के लिए अंतिम सत्ता है? तो राज्यपाल, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इसके बारे में कुछ पॉइंट है, याद रखिएगा। अनुच्छेद एक सौ बानवे के अनुसार किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदस्य के निर्भरता से संबंधित किसी प्रश्न का विनिश्चय करने के लिए अंतिम सत्ता राज्यपाल है। हालांकि इस मामले में वह निर्वाचन आयोग की राय के अनुसार कार्य करता है। यदि यदि दसवीं अनुसूची के तहत किसी सदस्य की निर्भरता का प्रश्न उठे तो विधान परिषद के मामले में सभापति और विधानसभा के मामले में अध्यक्ष फैसला करेगा। उन्नीस सौ बानवे में उच्चतम न्यायालय ने व्यवस्था दी है कि इस संदर्भ में सभापति या अध्यक्ष का फैसला न्यायिक समीक्षा के परिधि में आता है। इसके बाद है 38, विधानसभा के सदस्यों की निर्भरताओं से संबंधित प्रश्नों पर अंतिम निश्चय किसके द्वारा किया जाता है, किसके द्वारा लिया जाता है? विधानसभा के सदस्यों की निर्भरताओं से संबंधित प्रश्नों पर अंतिम विनिश्चय किसके द्वारा लिया जाता है? तो याद रखिएगा राज्यपाल के द्वारा, बी ऑप्शन। 39, यदि किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष चाहे तो उसे अपना त्याग पत्र देना चाहिए, पद त्यागना चाहे तो उसे अपना त्याग पत्र किसको देना चाहिए? तो याद रखिएगा किसी राज्य की विधानसभा का जो अध्यक्ष होते हैं, स्पीकर होते हैं, अगर इनको अपना पद त्याग हो, त्याग करना हो तो वो किनको त्याग पत्र देंगे? तो याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, उपाध्यक्ष को अपना त्याग पत्र देकर पद को त्याग कर सकते हैं। फोर्टी नंबर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन है, कौन कौन से कथन सही हैं? तो पहला, विधानसभा के अध्यक्ष यदि विधानसभा के सदस्य नहीं रहता है तो अपना पद रिक्त कर देगा, बिल्कुल सही। दूसरा, जब किसी विधानसभा का विघटन किया जाता है तो अध्यक्ष अपने पद को तुरंत रिक्त कर देगा, ऐसा नहीं है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, यानी पहला स्टेटमेंट, पहला ऑप्शन। देखिए पहला सही है जबकि दूसरा कथन सही नहीं है। विधान संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनासी के खंड क के अनुसार विधानसभा का अध्यक्ष या उपाध्यक्ष के रूप में पद धारण करने वाला सदस्य यदि विधानसभा का सदस्य नहीं रहता है तो अपना पद रिक्त कर देगा, इसलिए दूसरा सही नहीं है, क्योंकि अनुच्छेद 179 के दूसरे परंतु के अनुसार जब कभी भी विधानसभा का विघटन किया जाता है तो विघटन के बाद होने वाले पुनः निर्वाचित विधानसभा के प्रथम अधिवेशन के ठीक पहले तक अध्यक्ष अपने पद को रिक्त नहीं करेगा। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में बचे हुए प्रश्नों को कवर करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहें, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।